Hello friends, welcome to SSC maker. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम General Awareness के इंपॉर्टेंट टॉप 20 एमसीक्यू डिटेल में डिस्कस करेंगे। यह General Awareness की सीरीज का पार्ट 124 है, जो कि आपके आने वाले railway NTPC, group D, SSC CGL, CHSL, MTS, bank और ऑल एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल है। ये क्वेश्चन हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं और बार बार रिपीट होते हैं। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। उससे पहले दोस्तों आज का थॉट जान लेते हैं। आज का थॉट है we make our own luck. दोस्तों इसका मतलब ये है कि मनुष्य स्वयं अपने भाग्य का निर्माता है, याद रखिएगा। तो दोस्तों हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर वास्तुकला की दृष्टि से नियोजित शहर है, बताइए। तो दोस्तों वह है चंडीगढ़। ओके दोस्तों चंडीगढ़ जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शहरी योजनाबद्धता और वास्तु स्थापत्य के लिए प्रसिद्ध आधुनिक भारत का प्रथम योजनाबद्ध शहर है। चंडीगढ़ के जो मुख्य वास्तुकार थे उनका नाम क्या है बताइए। तो दोस्तों वह थे ली कार्बुजियर, जिन्होंने 1950 के दशक में इस शहर की रूपरेखा के लिए कार्य किया था, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इलाहाबाद के त्रिवेणी संगम को तीन नदियों में से निम्नलिखित कौन सी नदी भूमिगत नदी है? दोस्तों इसको करेक्ट कर लीजिएगा, इलाहाबाद को प्रयागराज कहा जाता है, आप सभी जानते हैं, सॉरी। तो दोस्तों बताइए कौन सी नदी है वह? तो दोस्तों वह है सरस्वती। ओके, इलाहाबाद में यानी कि दोस्तों जो प्रयागराज है, अब जो प्रेजेंट है उसका नाम, उसमें जो है दोस्तों तीन नदियों का संगम है जिसे कहा जाता है त्रिवेणी। और यहाँ पर जो है गंगा और यमुना, इन जो नदियां हैं, ये दोनों नदियां, इनका संगम स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ता है। परंतु दोस्तों जो सरस्वती नदी है इसको अदृश्य रूप में संगम में समाहित माना जाता है, याद रखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो SSC MAKER को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुंभ का मेला मध्य प्रदेश के इन शहरों में से किस में लगता है, बताइए। तो दोस्तों वह लगता है उज्जैन में। ओके, कुंभ का जो मेला है मध्य प्रदेश के उज्जैन में मनाया जाता है। 12 वर्षों के अंतराल में जो है ये पर्व तब मनाया जाता है जब बृहस्पति सिंह राशि पर स्थित, सॉरी, स्थिर रहता है और पवित्र शिप्रा नदी जो है, शिप्रा नदी में पुण्य स्नान की प्रक्रिया चैत्र मास की पूर्णिमा से प्रारंभ होती है और पूरे मास में वैशाख पूर्णिमा के अंतिम स्नान तक भिन्न भिन्न तिथियों में संपन्न होती है और इस स्नान पर्व को कहा जाता है दोस्तों सिंहस्थ कुंभ, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डैश कुमाऊं की पहाड़ियों के रोमांटिक नृत्यों में से एक है जो अक्सर शादियों और वसंत ऋतु में किया जाता है, बताइए दोस्तों।
तो दोस्तों वह है छपेली। ओके, छपेली नृत्य जो है दोस्तों कुमाऊं का सबसे अधिक चहेता नृत्य है और ये चंचल गति या क्षिप्रता से युक्त लोक नृत्य है। इसके अलावा दोस्तों ये जो है विशुद्ध लोक नृत्य ना होकर नृत्य गीत हैं, जिस गीत में स्त्रियों का प्रसंग वर्णित हो वहाँ इसे छपेली कहा जाता है और इसका आयोजन जो है शादियों, खेलों और मेलों में होता है। इसके अलावा दोस्तों ये जो है प्रेम और श्रृंगार प्रधान नृत्य है और झोरा नृत्य जो है दोस्तों ये झोरा समुदाय जो समुदाय होता है उनके द्वारा वसंत के आगमन में सुबह या शाम किया जाता है। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध सोमनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? बताइए दोस्तों। तो वह स्थित है दोस्तों गुजरात में। ओके, सोमनाथ मंदिर जो है दोस्तों गुजरात में स्थित है और चंद्रदेव द्वारा निर्मित ये मंदिर जो है अपनी ऐतिहासिक प्रसिद्धि एवं शिव के बारह ज्योतिर्लिंग के कारण ये स्थल जो है प्रसिद्ध है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सहिष्णुता के अभ्यास में उसका दुश्मन ही उसका सबसे अच्छा शिक्षक होता है। दोस्तों ये सब जो है किसने कहे थे बताइए, किसने किया था इस शब्द का आगमन? तो दोस्तों वह थे दलाई लामा। ओके दोस्तों, सहिष्णुता के अभ्यास में उसका दुश्मन ही उसका सबसे अच्छा शिक्षक है, यानी कि in practice of tolerance one's enemy is the best teacher. ये जो शब्द था दोस्तों तिब्बती धर्मगुरु दलाई लामा द्वारा कही गई एक सूक्ति है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत की राष्ट्रीयता प्रतिज्ञा के रचयिता कौन थे? बताइए दोस्तों उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है पीडी मार्री वेंकट सुब्बा राव। ओके दोस्तों, भारत का जो राष्ट्रीय शपथ भारत गणराज्य के प्रति निष्ठा की शपथ है और विशेष रूप से गणतंत्रता दिवस एवं स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर सार्वजनिक स्थानों पर उच्चारित होता है। और दोस्तों 1962 में जो है पिंडी मारी वेंकट सुब्बा राव द्वारा तेलुगु भाषा में रचा गया था और बाद में इसका अनुवाद करके जो है भारत की सभी अन्य क्षेत्रीय भाषाओं में इसका प्रसार किया गया था। याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप सभी जानते हैं sharing is the best way of learning, तो शेयर जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अनुसरण किए जाने वाले धर्म एवं पवित्र पुस्तिका की कौन सी जोड़ी असंगत है? बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह है जैन धर्म उपनिषद। ओके दोस्तों, कुरान जो है गुरु ग्रंथ साहिब और बाइबल, ये जो है दोस्तों कुरान इस्लाम से, और दोस्तों ये जो है गुरु ग्रंथ सिख से, और बाइबल जो है ईसाई धर्म, इन सबके ये प्रमुख धर्म ग्रंथ हैं। जबकि दोस्तों जो उपनिषद है ये वैदिक धर्म से संबंधित है, ना कि जैन धर्म से। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मनुस्मृति का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था? बताइए दोस्तों उनका नाम क्या है? तो दोस्तों वह थे जॉर्ज बुलर। ओके, भारत में जो है वेदों के उपरांत सर्वाधिक मान्यता और प्रचलन मनुस्मृति का ही है। और दोस्तों मनुस्मृति का जो अंग्रेजी अनुवाद है कई बार हो चुका है। डॉक्टर जॉर्ज बुलर जो इन्होंने इनका अनुवाद किया है दोस्तों वो थे सर्वश्रेष्ठ और उन्होंने जो है एक विद्वतापूर्ण भूमिका में कतिपय समस्याओं का उद्घाटन भी किया था। और दोस्तों सबसे पहले जो है इस मनुस्मृति का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया? तो दोस्तों अगर सर्वप्रथम पूछा जाता है तो वह किया था नाइनटीन सेवनटीन नाइन्टी फोर में विलियम जोनस ने। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिंद स्वराज के लेखक कौन थे? बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह है महात्मा गांधी। ओके, हिंद स्वराज जो है महात्मा गांधी की रचना है और इसकी रचना जो है दोस्तों 1909 में इंग्लैंड से दक्षिण अफ्रीका की अपनी यात्रा के दौरान गांधी जी ने पानी के जहाज पर की थी और ये सर्वप्रथम इंडियन ओपिनियन में प्रकाशित हुई थी। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश में वर्ष 1986 में यूनाइटेड किंगडम का शासन औपचारिक रूप से समाप्त हुआ था? बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह है ऑस्ट्रेलिया। ओके दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया में जो है वर्ष 1986 में यूनाइटेड किंगडम का शासन औपचारिक रूप से समाप्त हो गया था। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वर्ष 2015 में नेपाल के प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली थी? बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह है खड़ग प्रसाद शर्मा ओली। ओके, खड़ग प्रसाद शर्मा ओली जो है दोस्तों नेपाल के अड़तीसवें प्रधानमंत्री और 20 सितंबर 2015 को लागू हुए संविधान के अनुसार नेपाल के प्रथम प्रधानमंत्री बने थे। ठीक है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे नेपाल के बारे में बात हो रही है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जान लेते हैं इससे रिलेटेड। नेपाल की जो कैपिटल है वह क्या है बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह है काठमांडू। और दोस्तों जो काठमांडू है यहाँ का सबसे बड़ा नगर है। यहाँ के पीएम कौन है उनका नाम बताइए। तो दोस्तों वह है रमाकांत मिश्रा। करेंसी कौन सी बोली होती है दोस्तों यहाँ पे बताइए। ये दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और दोस्तों जो लैंग्वेज यूज़ होती है यहाँ पे ऑफिशियली वह है दोस्तों नेपाली। और राष्ट्रपति यहाँ के बिंदिया देवी भंडारी। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अफगानिस्तान में राजनीतिक प्रणाली को किस नाम से जाना जाता है? बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह है अफगानिस्तान इस्लामी गणराज्य यानी Islamic Republic of Afghanistan. Okay.
दोस्तों 1996 में तालिबानों द्वारा अफगानिस्तान के अधिकांश भाग पर कब्जे के बाद इसे अफगानिस्तान इस्लामिक अमीरात नाम दिया गया और इसके विपरीत इस्लामिक स्टेट ऑफ अफगानिस्तान ने नॉर्दर्न अलायंस बनाया था, जो 2001 में अफगान अंतरिम शासन के अस्तित्व में आने पर अफगान इस्लामी गणराज्य में तब्दील हो गया था। याद रखिएगा दोस्तों, अफगानिस्तान इस्लामी गणराज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन से साल बांग्लादेश एक स्वतंत्र संसदीय लोकतंत्र बना? बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह बना था जनवरी 1972 में। ओके दोस्तों, बांग्लादेश मुक्ति युद्ध के लिए मुक्ति वाहिनी नाम से सेना का गठन किया गया, जिसने भारत की सेना के साथ मिलकर पाकिस्तानी सेना को हरा दिया और 16 दिसंबर 1971 को पाकिस्तान की सेना ने समर्पण कर दिया था और पूर्वी पाकिस्तान स्वतंत्र देश बांग्लादेश के रूप में अस्तित्व में आ गया और जनवरी 1972 में पूर्वी पाकिस्तान का नाम बदलकर बांग्लादेश कर दिया गया और संविधान के तहत जो है दोस्तों स्वतंत्र संसदीय लोकतंत्र बन गया था। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मलेशिया के झंडे में लाल और सफेद रंग की डैश पट्टियां बारी-बारी से शामिल हैं। बताइए दोस्तों उनकी संख्या कितनी है? तो दोस्तों वह है 14। ओके, याद रखिएगा। और दोस्तों ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए SSC MAKER को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जॉर्ज लेमेत्रे डैश से संबंधित है। बताइए दोस्तों उनका रिलेशन किससे है? तो दोस्तों वह रिलेटेड है बिग बैंग थ्योरी से। ओके दोस्तों, जॉर्ज लेमेत्रे जो है बिग बैंग थ्योरी से संबंधित है और ये थ्योरी जो है ब्रह्मांड की उत्पत्ति, आकाशगंगा और सौर मंडल की उत्पत्ति से संबंधित है। और बाद में जो है दोस्तों रॉबर्ट वैगनर ने 1967 में इस सिद्धांत की व्याख्या प्रस्तुत की थी। याद रखिएगा। और दोस्तों ये वीडियोस हर सोशल साइट्स पेज पे आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हर सोशल साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमारा ब्रह्मांड कितना पुराना है? बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह है 13.8 बिलियन वर्ष। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तारे मुख्यतः किससे बने होते हैं? बताइए दोस्तों। तो वह बने होते हैं दोस्तों हाइड्रोजन और हीलियम से। ओके दोस्तों तारे जो मुख्यतः है हाइड्रोजन और हीलियम इससे बने होते हैं और तारों में जो है एक से लेकर डेढ़ करोड़ केल्विन तापमान पर हाइड्रोजन के परमाणु आपस में संलयित होकर हीलियम का निर्माण करते हैं और तारों से मुक्त होने वाली ऊर्जा उष्मा और प्रकाश का कारण नाभिकीय संलयन अभिक्रिया है और नाभिकीय संलयन अभिक्रिया में तो छोटे नाभिक आपस में संलयित होकर एक भारी नाभिक का निर्माण करते हैं। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सप्तऋषि नाम है एक डैश का, बताइए किसे कहा जाता है दोस्तों? तो दोस्तों वह है तारामंडल का। ओके दोस्तों, सप्तऋषि जो है एक तारामंडल है और इस तारामंडल में जो है सात चमकदार तारे शामिल है। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मंगल ग्रह को डैश के रूप में भी जाना जाता है। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं वह जाना जाता है लाल ग्रह के रूप में। ओके दोस्तों, मंगल ग्रह को जो है लाल ग्रह के रूप में भी जाना जाता है और मंगल के वायुमंडल में जो है दोस्तों 95.3% जो होता है कार्बन डाइऑक्साइड, 2.7% होता है दोस्तों नाइट्रोजन और 1.6% होता है दोस्तों ऑर्गन और 0.15% होता है ऑक्सीजन और 0.03% होता है दोस्तों जल। और ये जो है दोस्तों अपनी दूरी पर लगभग 24.6 घंटे में एक चक्कर और 686.98 दिनों में सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाता है। याद रखिएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये थे जनरल अवेयरनेस के important top 20 MCQ, most important questions. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटिव ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और SSC MAKER को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच दोस्तों।